RD Sharma solution class twelfth MCQ multiple choice question chapter number 17 है ये इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस हम देख रहे हैं। The interval of increase of the function f x equals to this function is. अब आपको बताना है किस इंटरवल में ये इंक्रीज कर रहा है, यानी कि बढ़ेगा। इंक्रीज का मतलब क्या होता है हमारे पास, f dash x greater than zero होना चाहिए, ये हम जानते हैं अभी तक। तो हम क्या करेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं। पहले डिफ्रेंसिएशन करके दिखा देता हूं मैं आपको। तो आप देखेंगे x का तो वन हो जाएगा, e to the power x का e to the power x ही रहेगा, और क्योंकि ये कांस्टेंट है, ये केवल कंफ्यूजन के लिए लिखा हुआ है कि भाई इसका क्या डिफ्रेंसिएशन होगा, कई लोग इसी में अटक सकते हैं, बस ध्यान रखिए ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो जीरो होता है, तो ये हट जाए। अब एफ डैश एक्स आ गया, अब ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, इसका मतलब वन माइनस ई की power x greater than zero होना चाहिए, यानी कि one greater than e x e to the power x होना चाहिए, या ई की पावर एक्स लेस देन वन होना चाहिए। ये हमने देख लिया। अब अगली बात क्या आती है, ये ये कब हो, ई जो है वो एक कांस्टेंट वैल्यू है, ई की वैल्यू होती है 2.174 समथिंग ऐसे होता। अब कांस्टेंट वैल्यू पे आप कौन सी वैल्यू x डालेंगे जिससे आपको ये लेस देन वन आना चाहिए। अगर मैं 2 है, 2.174 में अगर मैं कोई भी पॉजिटिव पावर डालूं, जैसे वन, टू, नाइन्टी, ऐसे कोई भी वैल्यू डालूं, तो हमेशा ये बड़ा ही होगा वन से। लेकिन लेस देन वन तब होगा जब हम 2.174 पे कोई ऐसी वैल्यू डालें जो इसको वन से कम बना, या ये कहें कि ये वाली इक्वेशन को फॉलो करें। ये तभी हो सकता है जब यहाँ पर आप लेस देन जीरो वैल्यू डालें, यानी कि जैसे मान लीजिए माइनस वन डाल, तो one by two point one seven four हो जाएगा और ये आपका लेस देन जीरो होता है, लेस देन वन होता है। इसका मतलब आप जो ये एक्स वैल्यू डालेंगे वो x less than zero होना चाहिए। अब नंबर लाइन पे क्या कहता है ये x less than zero, zero से लेस मतलब आप यहाँ पर जा रहे हैं, कहाँ तक जाएंगे, माइनस इन्फिनिटी आपकी परिधि है, तो माइनस इन्फिनिटी से जीरो, इसका मतलब x should belongs to, या x किस में होना चाहिए, माइनस इन्फिनिटी से जीरो। माइनस इन्फिनिटी से जीरो जो भी होगा वो ऑप्शन आप चूज करें। इसको करने का जो तरीका है वो उससे देख लीजिए आप, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। The function f x equals to cot inverse x plus x increases in the increase का दिखाना है तो हमारा काम क्या होता है, सीधा हम f f dash x greater than zero दिखाएंगे, लेकिन उसके लिए हमको डिफ्रेंसिएशन करना पड़ता है। तो इसका मैं डिफ्रेंसिएशन कर देता हूँ। कॉट इनवर्स एक्स का होता है minus one by one plus x square, ये आप अच्छी तरीके से जानते भी हैं समझते भी। एक्स का हो जाएगा वन, तो ये क्या बना आपका, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए और इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करके यहाँ रख, तो क्या आया, ये कैंसिल हो गया, आपका आया x square by one plus x. अब ये आपको greater than equal to zero चाहिए क्योंकि यही चीज तो हमें बनानी है। अब आप देखें कि एक्स स्क्वायर जो है वो हमेशा, एक्स स्क्वायर वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होगी। एक्स स्क्वायर में वन भी जोड़ दो आप, पॉजिटिव वैल्यू में एक्स स्क्वायर में वन जोड़ दो तो भी ये आपका पॉजिटिव ही होगी, ये भी क्लियर हो गया आप। इसका मतलब ये पूरी वैल्यू आपकी वैसे भी पॉजिटिव है, ये greater than equal to zero है, greater than equal to zero है। तो एफ एक्स कहाँ बढ़ रहा है, कौन सी वैल्यू आप एक्स डालेंगे, तो एक्स में आप कोई भी वैल्यू डालिए, नेगेटिव डालिए चाहे पॉजिटिव डालिए, क्योंकि एक्स स्क्वायर है ना, पॉजिटिव डालेंगे तो ये तो पॉजिटिव रहेगा, यानी जीरो से लेकर इनफाइनाइट आपकी वैल्यू। लेकिन नेगेटिव डालेंगे तो माइनस इन्फिनिटी से जीरो भी आप डालोगे तब भी आपको पॉजिटिव ही वैल्यू आएगी, क्योंकि ये स्क्वायर है। कोई भी वैल्यू जिसकी इवन पावर होती है वो हमेशा आपको कौन सी वैल्यू देता है? हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देता है। तो यही इसका एक्सप्लेनेशन है कि ग्रेटर देन जीरो कब होगा, जब x पूरे नंबर लाइन में जो भी नंबर है वो आप डालेंगे हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि स्क्वायर वाला यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन। तो x आप कह सकते हैं किसके बीच में होगा, ये होगा माइनस इनफाइनाइट से लेकर इनफाइनाइट, कोई भी वैल्यू डालिए आएगा ये पॉजिटिव। तो इसका बड़ा सिंपल एक्सप्लेनेशन है जिसको आप दर्ज भी कर सकते हैं। The function f x equals to x to the power x decreases on the interval. कब ये डिक्रीज करे, यहाँ पर जैसे ही आप ये करना शुरू करते हैं तो यहाँ पर मेन चीज चीज है आपके डिफरेंशिएशन की, बाकी चीजें तो आप खैर अच्छी तरह समझ गए हैं, लेकिन मेन चीज है इसके डिफरेंशिएशन। और डिफरेंशिएशन के बाद हमको क्या मिलता है देखिएगा, पहले मैं डिफरेंशिएशन इसका कर देता हूँ। और f x equals to x की पावर एक्स, जिन्होंने भी डिफरेंशिएशन अच्छे से जाना है वो जानते हैं कि ये इस तरीके से नहीं हो पाएगा, हमें दोनों साइड लॉग लेने पड़े। यहाँ पर भी हमें लॉग लेना पड़ेगा। लॉग लेते ही क्या होगा, ये तो लॉग एफ एक्स ही बनेगा आपका, यहाँ तो कोई समस्या है नहीं। लेकिन ये एक्स जैसे आप log x to the power x लेंगे, ये पावर सामने आ जाती है, यानी कि ये एक्स लॉग एक्स बन जाए। ध्यान रहे इसका बेस ई दिया हुआ है, ये जो है ना इसका बेस ई है, ये ई है, ये भी ई है, क्योंकि ए होते ही चीजें चेंज हो जाती। तो हम क्या करेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन कर देंगे। डिफ्रेंसिएशन कैसे होगा, दोनों साइड आप डिफ्रेंसिएशन कर लीजिए। डिफ्रेंसिएशन करने का तरीका, लॉग एफ एक्स का क्या होगा, वन बाय, मैं दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं, डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स, तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वन बाय एफ एक्स आ जाएगा फिर, और एफ एक्स का हो जाएगा one by f dash x, मतलब लॉग के अंदर जो भी होगा वो वन बाय आ जाएगा और इसके अंदर का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा। एक्स प्लस लॉग एक्स का क्या होगा, पहले एक्स ले लीजिए, लॉग एक्स का हो जाएगा one by x plus log x को ऐसे रहने दीजिए, फिर एक्स का वन हो, ये कैंसिल हो जाएगा वन प्लस लॉग एक्स। लेकिन एफ डैश एक्स निकालना हो तो क्या करेंगे, ये एफ एक्स को आपको यहाँ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और एफ एक्स ऑलरेडी क्या है ये तो आपको वैल्यू पता ही है, यहाँ से शुरुआत की थी, तो x to the power x one plus log x, ठीक है साहब। अब इन्होंने कहा ये डिक्रीज करना है, डिक्रीज कब होगा, डिक्रीज तब होगा जब ये पूरा का पूरा कंटेंट लेस देन जीरो होगा, यानी x की power x one plus log x, ये आपका लेस देन जीरो होगा। लेस देन जीरो का कैसे होगा, पहली चीज लॉग आपको क्लियर पता है कि जब मैंने लॉग एक्स लिख दिया, इसका मतलब x हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होगी, ये नेगेटिव तो हो नहीं सकता है ना, यानी कि x ग्रेटर देन जीरो है। अब x ग्रेटर देन जीरो है, इसकी पावर आप कुछ भी डालते रहिए, क्योंकि x ग्रेट x क्या है, मैंने कहा ग्रेटर देन जीरो है, तो जैसे मैंने कहा टू ग्रेटर देन जीरो है, और टू की पावर टू डालूं तो फोर भी ग्रेटर देन जीरो होगा, तो x की पावर x भी ग्रेटर देन जीरो होगा, जो मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल से समझाया। तो x की पावर x तो ग्रेटर देन जीरो हो गया, यहाँ तो बात बन गई कि भाई ये आपका ग्रेटर देन जीरो आ गया, इसका मतलब ये पॉजिटिव आ गया। अब इसको लेस देन जीरो है, इसका मतलब इसको नेगेटिव होना ही पड़ेगा, किसी भी तरीके से इसको नेगेटिव होना पड़ेगा तभी ये लेस देन जीरो होगा। इसका मतलब हमारे पास दूसरी चीज जो आती है वो है वन प्लस लॉग एक्स, ये should be less than zero होना चाहिए। इसका मतलब इसको यहाँ ले जाता हूं मैं, log x should be less than minus one, ये हो गया ना। इसका मतलब क्या हुआ, मैंने कहा ई की पावर है, और आप जानते हैं कि लॉग ए बी बराबर सी का मतलब होता है a raise c equals to b, तो यही कर लीजिए आप, ई की पावर माइनस वन है ना, एक्स यही रहेगा तो एक्स ई की पावर यहाँ ले जा रहा हूँ तो x e raise minus one, यही तो हुआ है ना। ये आप अच्छी तरीके से जानते हैं, मैंने आपको ये लॉग का कॉन्सेप्ट बताया जो मैंने यहाँ यूज किया है। ओके, अब देखिए x less than one by e, इसका मतलब तो यही हुआ है ना, लेकिन ई तो आपका कांस्टेंट वैल्यू है 2.714 टाइप, तो ये तो हमेशा आपका पॉजिटिव ही आएगा। ये तो ये जो वैल्यू है वन बाई ई, या ये कहें इसको वन बाई की जगह ई की पावर माइनस वन रख के ही हम प्रूव कर सकते हैं कि ई क्योंकि ग्रेटर देन वन है, है ना, e is greater than one क्योंकि 2.714 है। तो हम कैसे बताएंगे कि भाई हमारा पॉइंट क्या आना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बताया x should be less than e raise minus one, यानी x should be less than one by e। तो अब इसको समझने के लिए हमें ये जानना होगा कि हमने दो चीजें निकाली, एक x less than one by e और एक दूसरी चीज निकाली हमने x positive, x greater than zero, है ना। अभी भी मैंने आपको बताया था कि x जो है वो ग्रेटर देन जीरो है। अब इन दोनों को मैं कंबाइन कर देता हूं। कैसे कंबाइन करें, नंबर लाइन ज्यादा बेहतर रहेगा। मैंने कहा कि x जो है वो ग्रेटर देन जीरो होगा, मतलब ये जीरो से बड़ा हो और less than one by e होगा। मान लीजिए वन बाई ई है, इससे कम, तो ये सा, ये जो पॉइंट है या ये इंटरवल ही तो बात हो रही है, मतलब जीरो से लेकर वन बाई ई। तो x अगर जीरो से वन बाई ई के बीच में आएगा तो अब आप कह सकते हैं कि ये डिक्रीज हो, जीरो से वन बाई ई यही इसका। तो इसमें कई चीजें एक्स्ट्रा भी दर्ज कर सकते हैं आप, यानी कि अपना पॉइंट प्रूव करने के लिए जहां जहां आप डायग्राम बना सकें, जहां जहां नंबर लाइन बना सकें और जहां जहां आप इस तरीके से बता सकें, जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि लॉग एक्स का मतलब क्या हो, वही चीज़ यहाँ इस्तेमाल हुई है, तो वो आपको बतानी पड़ेगी, लिखनी पड़ेगी। तो function f x equals to two log x minus two minus x square plus four x plus one increases on the interval. ये कब इंक्रीज होगा? तो पहली चीज तो भाई हमें डिफ्रेंसिएशन चाहिए इसका, और इसका डोमेन चाहिए हमें। डोमेन क्या हो सकता है? पहली चीज ये है, ये एक्स माइनस टू, ध्यान रखिएगा जब भी लॉग और साइन वगैरह आता है पहले तो आप खुद ही डोमेन निकालेंगे। हम जानते हैं कि लॉग अगर मैंने लिख दिया, कोई भी वैल्यू ऐसी लॉग लिख दी कि भाई हमारी लॉग है, और हमने कहा कि लॉग एक्स है इसमें, तो ये x should always be greater than zero, it can not be equal to zero, और मतलब नेगेटिव नहीं हो सकता, it should be always greater than equal to zero, ऐसे कह सकते। तो ये यहाँ पर x minus two है, तो x minus two should be greater than zero, यानी कि x should be greater than two, ये हो गया ना। तो बस सीधी सी बात है कि अगर मैं एक नंबर लाइन से आपको रिप्रेजेंट करके दिखाऊं, ये कह रहे हैं कि टू से ऊपर होना चाहिए, टू से ऊपर कहाँ जाएंगे, इनफाइनाइट तक। तो यहाँ x की कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ x भी कुछ भी डालिए आप, लेकिन यहाँ x के डालने में प्रॉब्लम है। तो अब हमें समझ में आ गया कि इसका जो डोमेन है वो आपका दो से लेकर इनफाइनाइट, ये तो पहली चीज क्लियर हो गई, दो से लेकर इनफाइनाइट। अब हम बढ़ते हैं इंक्रीज और डिक्रीज में, यानी कि हम इसका डिफ्रेंसिएशन, तो मैं डिफ्रेंसिएशन करके लिख रहा हूं डायरेक्ट, टू ये रहेगा, लॉग का होता है one by x minus two का डिफ्रेंसिएशन तो खैर वन ही होगा, यहाँ पर आ जाएगा आपका टू एक्स, यहाँ पर आ जाएगा आपका फोर, बाकी ये जीरो। हम्म, इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। ये basically two by x minus two, तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, आप एक एलसीएम ले लीजिए और मल्टीप्लाई करके लिख दीजिए। तो मैं इसका डायरेक्ट फाइनल वर्जन लिख, आपके सामने लिख दे रहा हूँ क्योंकि उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो ये, ये जब आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे minus two x square minus four x plus three divided by x minus two है। अब दूसरी चीज क्या है, इंक्रीजिंग में आपको इसको ग्रेटर देन जीरो दिखाना है, इसको ग्रेटर देन जीरो दिखाना है। अब कैसे बताओगे आप, माइनस टू लेस देन जीरो है, ये पहली चीज आ गई। एक्स माइनस टू क्या है, हम तो ये हमने ये बता दिया भाई x minus two greater than zero होना चाहिए, तो x minus two greater than zero है, या कह दीजिए x ग्रेटर देन टू है, इसका मतलब यही हुआ। तो x ग्रेटर देन टू है और minus x minus two greater than zero है, तो ये आपका नेगेटिव नहीं हो सकता, ये आपका नेगेटिव है। तो ग्रेटर देन जीरो होने के लिए क्या चाहिए हम हमें, ये नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल हो जाएंगे और ये जो x square minus four plus three है और इंक्रीज की बात, इंक्रीज का मतलब ये ग्रेटर देन जीरो तभी पॉसिबल है जब ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव है, एक्स माइनस टू पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, तो ये क्या होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो के लिए। जैसे मैंने आपको नंबर बताया, जैसे ये ए, इसको मान लीजिए ए, ये है आपका बी और ये नीचे वाला सी है। मैं ये कह रहा हूं ए नेगेटिव है, सी जो है वो पॉजिटिव है, तो बी का साइन क्या होना चाहिए ताकि ये ग्रेटर देन जीरो हो, नेगेटिव होना चाहिए ना, क्योंकि इस पॉजिटिव को तो छोड़ दीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। माइनस है यहाँ पर तो आपको एक माइनस वैल्यू चाहिए ताकि माइनस माइनस पॉजिटिव हो जाए, तब वो ग्रेटर देन जीरो होगा। इसका मतलब x square minus four x plus three ये क्या होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए, क्योंकि मैंने बताया ये नेगेटिव हो। नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमने अब जैसे डिस्कस किया x square minus four x plus three, ये क्या होना चाहिए, ये लेस देन जीरो होना चाहिए ताकि हम इंक्रीज दिखा सकें। X square minus four x plus three, इसका मैं रूट बना देता हूँ, x square minus x minus three x plus three बराबर जीरो, मतलब अभी इसको जीरो नहीं करते हैं। ये हो गया एक्स, एक्स माइनस वन, ये हो गया minus three x minus one, इसका फैक्टर बनेगा एक्स माइनस वन और एक्स माइनस थ्री, यानी ये जीरो कब होगा, एक्स बराबर वन पे, ये जीरो होगा एक्स बराबर थ्री। तो हमारे पास ये आ गया जी, एक वन आ गया, एक थ्री आ गया। अब लेस देन जीरो में क्या करेंगे आप इस जगह पे, क्योंकि आपको ये बताना है भाई कि उत्तर भी तो लाना है, है ना, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी। और ये भी जानते हैं आप कि हमारा डोमेन जो है वो टू से लेकर इनफाइनाइट, मैंने कि ये टू हो गया और यहां से लेकर आप इनफाइनाइट तक जाएंगे। और दूसरी चीज ये आ गई कि आपका ये वन और थ्री के बीच में होना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं जब लेस देन जीरो है इसका मतलब वन से थ्री के बीच में होना चाहिए, ये हो गया। और डोमेन क्या बता रहा है, यहां से यहां तक होना चाहिए, टू से लेकर इनफाइनाइट तक। इसमें कॉमन क्या है, टू और थ्री, यानी x belongs to two comma, common ले लिया हमने, तो टू कॉमा थ्री यही इसका उत्तर हो जाए। अब इसको सिलसिलेवार तरीके से आपको कैसे सॉल्व करना है, इसमें मेन चीज ये है कि जब भी आप कुछ भी ऐसा लॉग वॉग देखें, ध्यान रहे आपको कि ये डोमेन खुद निकालना पड़ेगा तब आप आगे। If the function f x equals to two x square minus k x plus five is increasing on one comma two, then k lies in the interval. अगर ये इंक्रीज कर रहा है वन टू में तो के किस इंटरवल में आए, तो इन्होंने क्लियर ही दिया है कि भाई वन टू में ये इंक्रीज कर रहा है। तो सीधा इसका हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स निकालेंगे। एफ डैश एक्स क्या होगा, फोर एक्स मतलब डिफरेंशिएशन माइनस के, यही आ गया। अगर ये इंक्रीजिंग है तो आप क्या करेंगे, ग्रेटर देन जीरो दे देंगे। ग्रेटर ग्रेटर देन जीरो का मतलब क्या है कि four k four x greater than k, यही हो गया। या ये कह सकते हैं k less than four x, यही तो हो गया। अब आप देखें कि x जो है वन और टू के बीच में है। अगर आप कहें कि x क्वेश्चन में दिया है ना वन और टू, वन और टू के बीच में, तो अगर मैं फोर एक्स कर दूं तो फोर से मल्टीप्लाई कर दो आप इसको, फोर से फोर वन फोर, फोर टू साइड, तो x किसके बीच में आएगा, फोर कॉमा एट के, है ना, स्क्वायर ब्रैकेट है, ध्यान रखिएगा। k less than four x, तो k लेस देन किसके आ गया, अब फोर और एट, यानी ये आपका फोर है और एट, तो k less than four x यहां से हमने निकाल लिया कि k जो भी फोर एक्स की वैल्यू होगी उससे कम हो, तो फोर एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या है, मिनिमम वैल्यू क्या है, फोर, तो इसका मतलब k लेस देन फोर, ये इसका उत्तर हो गया। लेकिन ये k लेस देन फोर यहां से अगर हम मैच कराना चाहें तो कहां तक जाएंगे आप, लेस देन फोर में माइनस इनफाइनाइट तक, तो इसका जो इंटरवल बनेगा वो बनेगा माइनस इन्फिनिटी से लेकर चार, तो आप कहेंगे k belongs to minus infinity to four, यही इसका उत्तर हो। तो इसको इस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड इजी क्वेश्चन है, ये आप आराम से कर सकते हैं खुद भी। Let f x equals to this be an increasing function on the set R, then a and b satisfy, a और बी की क्या रिलेशनशिप होनी चाहिए या क्या इनके बीच में एक greater than zero less than zero वाला रिलेशनशिप होना चाहिए ताकि आप इसको इंक्रीजिंग बता सकते। तो इंक्रीजिंग करने के लिए हमें क्या करना है, हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे सीधा। डिफरेंशिएशन कर देता हूं मैं, जो लिख रहा हूं अब वो डिफरेंशिएशन है क्योंकि ये चीज ऑलरेडी लिखी हुई है। एक्स क्यूब का क्या होगा, थ्री एक्स क्यूब का थ्री एक्स माइनस ये हो गया टू ए एक्स, ये हो गया प्लस बी और ये बना आपका प्लस फाइव तो ऐसे रहेगा। साइन स्क्वायर एक्स का बनेगा टू साइन एक्स और साइन एक्स का हो जाएगा आपका कॉस एक्स। तो ये two sine x cos x को हम साइन टू एक्स लिखेंगे, ये आप ऑलरेडी जानते हैं। तो क्या बना finally, three x square minus ये हो गया minus two x plus two x plus two x plus two x plus b और आप इसको कह दीजिए plus five sine two x. अगर ये इंक्रीजिंग है इसका मतलब ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, है ना। अब एक एक करके देख, ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए ना। अब ये आप अच्छी तरह जानते हो कि जो क्वाड्रेटिक फंक्शन होता है, क्योंकि ये ऑलरेडी स्क्वायर दिख रहा है आप, तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को अगर ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, इसका मतलब इसका जो डिस्क्रिमिनेंट है वो लेस देन जीरो होना चाहिए। जो हम निकालते हैं ना b square minus four a c, ये आपका डिस्क्रिमिनेंट होता है, इसको हम डी कहते हैं। तो b square minus four a c less than zero होना चाहिए। तो इसमें ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ए इसमें थ्री है, बी इसमें टू ए है, या ये कहें कि हाँ ये बी इसका टू ए है, और ये पूरा का पूरा आप सी ले लीजिए। ये इसको मैं मैच करा रहा हूँ a x square plus b x plus c से। तो ए क्या हुआ थ्री, बी हो गया टू ए और सी हो गया ये। तो b square minus four a c निकाल लो आप। बी स्क्वायर क्या हो गया फोर, मतलब टू ए का whole square minus four into a हो गया थ्री और into b plus five sine two x. ये आपका लेस देन जीरो होना चाहिए, ये तो आपको खैर क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्लियर ही है। ये हो गया four a square minus twelve, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको ट्वेल्व बी, और ये भी अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस ट्वेल्व और फाइव होता है six, sixty, sixty sine two x less than zero. हाँ जी, सबको आप एक काम करिए फोर से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि फोर यहाँ पर भी कॉमन है, फोर यहाँ भी है, फोर यहाँ भी है। फाइनली क्या बनेगा आपका a square minus three b और माइनस फिफ्टीन से जाएगा fifteen sine two x less than zero. अब यहाँ आ गया आपका साइन टू एक्स, ये बन गया आपका a square minus three b minus fifteen into sine two x less than zero. तो ये रिलेशनशिप मेंटेन करनी है हमको। आप जानते हैं कि साइन की वैल्यू जो होती है, साइन थीटा की वैल्यू हमेशा माइनस वन और वन के बीच में होती है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती, इससे कम नहीं हो सकती। अब लेस देन जीरो का मतलब ये है कि हम इसकी मिनिमम वैल्यू ले लें, है ना, मिनिमम वैल्यू ले लें तभी ये हम सेटिस्फाई कर सकते हैं, मैक्सिमम वैल्यू पे तो काम बनेगा नहीं, क्योंकि लेस देन जीरो है। ग्रेटर देन जीरो होता तो हम प्लस वन ले, यहाँ हम साइन टू एक्स की मिनिमम वैल्यू लेंगे माइनस वन, और मैं अगर यहाँ पर माइनस वन वैल्यू इसकी जगह पर रख दूँ तो ये माइनस और माइनस प्लस बन जाएगा, ये आपका प्लस फिफ्टीन, यानी कि a square minus three b plus fifteen ये लेस देन जीरो हो जाएगा, और इसमें ये वाला ऑप्शन ये इसका, तो ये इसका करने का तरीका हो गया, ये आप कर लेंगे आराम से। इस क्वेश्चन को हम लेते हैं अगली बार, तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।